लोकसबाद चुनाओं की तारिकों का एलान होते ही कई एजंसियों ने अपने उपिनम पोर्ट जारी कर दिये इस बार नरेंद्र मोजी को सक्ता से बाहर रखने के लिए वीपक्ष एक्दूट होने की कोशिश कर रहा है लेकि अभी तक स्पश्ण नहीं हुआ है कि माः गड़ बंडन की ओर से प्रदन मंत्री पत का दाविदार कोन होगा लिए अजनसी प्रोजेक्शन के सर्वे के मुताबिक सत्ताधारी NDA को पीछले चुनाओं में मुकाबले में कम सीटे मिलेगी लेकिं बहुमत की करीब पहुच कर सकता है ऐसा होता है कि नरेद्र मोदी आराम से दुबारा प्रदन मंत्री बन सकते हैं प्रोजेक्शन के सर्वे में NDA को 272 से 272 यूपीए को 132 से 236 और अन्य को 136 से 30 सीटे दी गई है हाला कि अगर मागडबन होता है तो इंडियो को नुक्सान उठाना होंगा सर्वे के मुतबि इंडियो को वेड़ शेर 34 और यूपे का 28 रहा है हाला कि इसकी भरपाई पच्ची मंगलाल उत्तरपूर्व के राज्यों से हो सकती है इसपी बीएसपी का मागडबन एकतलिस से 50 सीटे ला सकता है वही दिल्ली में आमाज में पार्टी को कॉंग्रेस के साथ जाने का रास्ता दून रही थी लेकि कॉंग्रेस ने ऐसे संभावने से इंकार कर दिया हाला कि या बीजेपी को पीछे चुनाओं में मुकाबले नुक्सन होना पड़ा था सर्वेब में मताविक दिल्ले में बीजेपी को चार सीटे और आम आदनी पार्टी को तीन मिटर बिल सकती है 12-14 में साथों सीटे बीजेपी के थी वही राज्योत निहाए यह होंगी सीटे चंगो कश्मीरे यूपेयों को तीन सीट वही एंडियों को एक सीट मिलेंगी घेमाचा प्रदेश में यूपेयों को चार वही एंडियों को दुएक सीट पंजाब में एंडियों को चे यूपेयों को चे हर्याना में एंडिये को 6, यूपे को 2 सीट मिलेगी, रायस्तान में एंडिये को 17 वई यूपे को 8 सीट मिलेगी, दिल्ली में एंडिये को 4 वई यूपे को 0 सीट मिलेगी, उत्तराखण में यूपे को 4 सीट वई एंडिये को 4 सीट मिलेगी, मद्यप्रदेश में यूपे को 33 स यूपय को साथ सीट मिलेगी महाराष्ट में एंडियो को 25 सीट वो यूपय को 27 सीट मिलेगी यह रहां दोस्तों ओपिनंग बोल आपको क्या सुज़ा दोस्तों आपको क्या रखता है कि पहुंजी दाइंगा दुवादा उंगनिक्स का महा संगरा हमें कमेट करके जरूर बते क्या दोस्तों आपको कि यूपय को 25 यूपय।